नमस्कार दोस्तों, khesari lal yadav के बारे में दो चीज आपने जरूर सुना होगा। सबसे पहला कि वो व्यक्ति मेहनत बहुत ज्यादा करता है और दूसरे नंबर पे ये सुना होगा कि वो रिस्पेक्ट यानी कि मान सम्मान लोगों की खूब करते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट सवाल ये उठता है कि आखिर इतनी बड़ी क्या khesari lal yadav ने गलती कर दी कि music company, Bhojpuri film industry के जितने भी सुपरस्टार हैं वो और khesari lal yadav के जाति के लोग भी ये चाहते हैं khesari lal yadav को बर्बाद कर दिया जाए।
गद्दार की बेटी कभी सुरक्षित नहीं रहती है और इसीलिए शायद कृति भी अब सुरक्षित नहीं है।
अब दोस्तों कायदे से और लॉजिकल देखा जाए तो khesari lal yadav की यहाँ पे दो ही गलती है। सबसे पहला कि वो खूब ज़्यादा मेहनत करते हैं और दूसरा कि वो किसी गरीब परिवार से आके Bhojpuri फिल्म industry में इस मुकाम पे पहुंच गए हैं। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि मैं कैसी बातें करने लग रहा हूं, अगर कोई व्यक्ति गरीब था तो उसमें उसकी क्या गलती है, वो तो हालात बना देती है किसी को गरीब। और दूसरा चीज, अगर कोई इंसान मेहनत कर रहा है तो ये तो अच्छी बात है ना, इसकी तो तारीफ करनी चाहिए। तो हम इसका बेस्ट एग्जाम्पल आपको दिखाते हैं।
आज मैं अगर हीरो हूं तो वो दिनेश लाल यादव का देन है, क्योंकि दिनेश भैया ने जब मेरी सिनेमा रिलीज नहीं हो रही थी तो अपने पास से खेसारी के लिए 25 लाख रुपया उन्होंने दिया था कि खेसारी का सिनेमा रिलीज करा दीजिए।
ये बातें उस वक्त की है जब khesari lal yadav गरीब हुआ करते थे और दिनेश लाल यादव को लगता था कि नहीं नहीं ये इंसान तो हमसे आगे ही नहीं जाएगा। लेकिन जब khesari lal yadav निरहुआ को टेक ओवर करते हैं गानों में, फिल्म में, तो उनका जलन साफ दिखता है और वो अपने गाने में कुछ इस तरीके से यूज करते हैं प्रेफरेंस।
जो लकीर खींच दिया उसी पे रेंगो, बस बैठो चुपचाप।
अब दोस्तों यहां आप कायदे से समझने की कोशिश करो, दिनेश लाल यादव निरहुआ के लिए ऐसा क्या बोल दिया khesari lal yadav ने कि दिनेश लाल यादव निरहुआ अपने गाने में कुछ इस तरीके का प्रेफरेंस यूज करते हैं। तो मामला साफ है कि जब इंसान किसी से आगे बढ़ता है तो वो इसी तरीके की हरकत करता है, लाइक जलन। दोस्तों ये सुपरस्टार के साथ ही नहीं, अपने जीवन में भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से काम करता है। जैसे मान लेते हैं आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और वो कंपनी पाँच साल आपसे जम के मेहनत करवाता है और उसके बाद एक लाख रुपए आपका सैलरी कर देता है। फिर आप ही के गांव का कोई व्यक्ति उसी कंपनी में आता है और उसको पाँच छः महीने में ही दो लाख रुपया सैलरी मिल जाता है, तो आप क्या करेंगे? आप उसके खिलाफ बातें बनाएंगे, जैसे अरे यार वो बड़ा नीच आदमी है, वो दो नंबर का काम करता है उसी फैक्ट्रिया में, अरे ऐसा नहीं ना है, इस तरीके से काम करके ना आगे बढ़ा है, और बिना मतलब के झूठ मूठ का कंस्पिरेसी थ्योरी निकालने लगेंगे और बताएंगे और लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे कि ये इंसान नीच है इसलिए इतना जल्दी जल्दी ऊपर जा रहा है। लेकिन एक्चुअल में वो उसकी मेहनत होती है जिसको आप कभी बीट नहीं कर सकते हैं।
बात तो सही है।
दोस्तों ये तो हुआ एग्जाम्पल वाली बात। अब थोड़ा इस मामले के गहराई में चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप दिखा भी देते हैं, तब आपको पूरा तरीके से भरोसा हो जाएगा मेरी बातों पे। लेकिन उसके लिए आपको आज से सीधे चलना होगा 10 साल पहले। दोस्तों ये तस्वीरें आज से 10 साल पहले की है और उस वक्त khesari lal yadav जो हैं वो Bhojpuri फिल्म industry के उस वक्त के सबसे बड़े सुपरस्टार के साथ मंच शेयर कर रहे हैं और ये सिर्फ इस वजह से हो पाया है क्योंकि khesari lal yadav लोगों की बड़ा मान सम्मान करते हैं और पवन सिंह का भी वो स्टार्टिंग में बड़ा मान सम्मान करते थे।
इसलिए उनको पवन सिंह के साथ स्टेज करने का मौका मिला है। दोस्तों यही चीज khesari lal yadav का दिन दुन्नी और रात चौगुनी बरकत करते जा रहा था और देख सकते हैं आप साफ तौर पे कि किस तरीके से दिनेश लाल यादव निरहुआ ने फिल्म को रिलीज करने के लिए 25 लाख रुपए दिए थे।
तो अपने पास से खेसारी के लिए 25 लाख रुपया उन्होंने दिया था कि
इतना ही नहीं, पवन सिंह ने भी इनका खूब ज़्यादा सपोर्ट किया था। जैसे khesari lal yadav आगे डांस करने लग रहे हैं और पीछे में गाना पवन सिंह का बज रहा है।
पूनम के चांद बा।
आज के समय में अगर पवन सिंह मेरे साथ वैसा कर देते हैं तो मुझे भी लाखों करोड़ों लोग जानने लगेंगे। उस इंसान को khesari lal yadav लगातार 10 साल सपोर्ट करते हैं, क्योंकि उस इंसान का ऐसा स्वभाव ही होता है, लोगों की रिस्पेक्ट करने की आदत ही ऐसी होती है कि कोई भी मजबूर हो जाता है उनका सपोर्ट करने के लिए। इसलिए मनोज तिवारी भी उतना ही प्यार से मदद करते हैं और khesari lal yadav जो हैं रवि किशन के साथ भी उतना ही प्यार से देखे जाते हैं। इन सब सपोर्ट, khesari lal yadav की मेहनत khesari lal yadav को इस मुकाम पे लेके चली आती है कि khesari lal yadav जो हैं वो अब टेक ओवर करने लगते हैं उस इंसान को भी जिसने उनको आश्रय दिया था, जिसने उनको अपने बनाने में योगदान दिया था। जी हाँ, हम बात करने लग रहे हैं पवन सिंह का। पवन सिंह का जितना गाना ट्रेंडिंग में आता है उतना khesari lal yadav का भी आने लगता है। कहीं ना कहीं khesari lal yadav पवन सिंह को टेक ओवर करने लगते हैं और फिर khesari lal yadav लाइव में कुछ इस तरीके की बातें बोल देते हैं।
आज मैं उनके गाने का प्रमोशन कर रहा हूं क्योंकि वो बड़े भाई हैं, क्योंकि अलग उन्होंने कुछ करने की कोशिश की है। और मुझे लगता है, क्योंकि ये मेरा विश्वास है कि कल वो भी लाइव आएंगे और लाइव आकर अपने छोटे भाई के गाने के लिए बोलेंगे। अगर वो नहीं आएंगे तो, लेकिन मुझे नहीं लगता यार नहीं आएंगे, मुझे लगता है कि पवन भैया जरूर कल लाइव आएंगे और मेरे गाने के बारे में बोलेंगे।
अब देखिए, कायदे से देखा जाए तो लाइफ में इतनी बड़ी भी कोई बात khesari lal yadav ने नहीं कर दिया था जिसके वजह से इतना बवाल होना चाहिए, यानी कि Bhojpuri फिल्म इंडस्ट्री का सबसे बड़ा कंट्रोवर्सी। लेकिन अगले ही कुछ दिनों बाद पवन सिंह लाइव शो में कुछ इतना गरजते हैं, इतना गरजते हैं, मतलब अपने पूरे दिल को भड़ास को निकाल के रख देते हैं स्टेज पे।
ऊंचा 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 हौ खान, हौ खान, इनका जरे गाना होता। अरे तोहनी के आज करत तरस हम कहिए कह चुकल बानी। सही बात। अभी कहाँ कहाँ करब तोहनी के, तोहनी के कल्पने के नहीं जा सकत कि कहाँ कहाँ करिए पवन सिंह। उजा जाए में दूसरा जन्म लेना पड़ेगा। हट!
फिर क्या था, khesari lal yadav का भी अपना लेवल है भाई अब, और khesari lal yadav भी जम के बरस जाते हैं, कहते हैं कि थोड़ा सा कमजोर बनी का हम। हम्म।
तो दुनिया करेगी। कितने साल पुराने हो यार? डेढ़ साल, डेढ़ सौ साल से आई बड़ा का धरती पर तू, हाँ? डेढ़ सौ साल एलियन होगा का तू?
दोस्तों उसके बाद तो हो जाता है Bhojpuri फिल्म इंडस्ट्री में पवन सिंह और khesari lal yadav का सबसे बड़ा कंट्रोवर्सी।
अब सवाल ये कि पवन सिंह khesari lal yadav के दुश्मनी में सभी लोग काहे दुश्मन हो जाते हैं भाई? तो दोस्तों हम आपको बता दें, सभी लोग जो हैं वह तो khesari lal yadav के साथ आए हैं bhojpuri फिल्म industry में, या फिर khesari lal yadav से पहले आए हैं, या फिर khesari lal yadav के एक दो साल बाद आए हैं। अब आपके साथ का व्यक्ति, याद कीजिए शुरू में जो हमने आपको कंपनी का एग्जाम्पल दिया था जिसमें एक लाख रुपए आप कमा रहे हैं और आपसे बाद में आया व्यक्ति दो दो लाख रुपया कमाने लगा, उसी को अब यहाँ पे इंप्लीमेंट करके देखिए कि जो व्यक्ति आपसे पहले से है, आपके साथ से है, वो उतना नहीं कमा पा रहा है नाम, उसकी उतनी फिल्में नहीं चल पा रही है, गाने नहीं चल पा रही है, और आप झंडे गाड़ते जाइएगा तो उसको तो दुश्मनी होगा। और यही कारण होता है bhojpuri फिल्म industry में khesari lal yadav के सभी अचानक से दुश्मन हो जाते हैं, क्योंकि भल का आया हुआ एक लड़का जो पहले कुछ दिन तक गरीब था और आज इतना बड़ा नाम कैसे कर लिया।
सरस्वती पुत्र को आपने ऐसे कैसे कह दिया कि दारू पी के चढ़ जाते हैं, हैं, हु, हा, हु।
सबको इसी बात की चिंता होती है और फिर दे पे दे पे दे लाइव।
कि दो दिन बाद आप आके फोन Facebook पे रोएंगे, हमारा सबको खिलाफ विरोध कर रहा है। अरे यार ऐसा काम करेंगे तो क्या होगा।
अब दोस्तों यहां पे देखो संतोष रेणु यादव का लाइव, khesari lal yadav के बारे में कितनी बुरी बुरी बातें ये नहीं बोलते हैं।
ये आइंदा फिर कभी यादव का नाम लेकर के आंसू मत बहाना, नहीं तो आंख निकाल लेंगे तुम्हारा। यादव समाज को अपमानित मत करना।
संतोष रेणु यादव जो हैं वो khesari lal yadav के आसपास ही bhojpuri फिल्म industry में आए हैं। अब इस इंसान के गाना अगर रिलीज हो तो 5000 व्यूज आता है, कंट्रोवर्सी करे तो लोग इसी को गाली दे देते हैं। अब इंसान को चिढ़ बढ़ेगा ना कि जातिवाद हम ही करते हैं, सबसे ज्यादा कंट्रोवर्सी हम ही करते हैं, सबसे ज्यादा तेला बेला में हम ही पड़ते हैं, लेकिन वो इंसान सबसे ज्यादा ऊपर बढ़ रहा है। तो my dear Santosh Renu Yadav ji, khesari lal yadav बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं और वो कहते हैं ना कि मेहनत के आगे तो आपका किस्मत भी नतमस्तक हो जाता है और कहता है कि जा ले जा अपनी कामयाबी, और वही khesari lal yadav को मिला है कामयाबी।
एगो गम के हथिये पगीरल रहता।
दोस्तों जरा इस गाने पे भी एक बार नजर डालिए, इस गाने में मिलियंस ऑफ व्यूज हैं। अब यहां समझने की कोशिश कीजिए कि मिलियंस ऑफ व्यूज क्या शंभू बाबा को देखने गए हैं? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। इस गाने से तो शंभू बाबा को नाम मिला है और इतना ज़्यादा मिलियंस ऑफ व्यूज का शंभू बाबा बहुत बेहतरीन फायदा उठा सकते थे, जैसे बी आई बी विजेंद्र सिंह ने उठाया, जैसे अरविंद सिंह अभियंता ने उठाया। आज ये दोनों लोग अपने एक अस्थाई जगह पे है ना, क्योंकि ये लोग अपने से मेहनत करते हैं। लेकिन शंभू बाबा को नाम मिला और इन दोनों से ज़्यादा नाम मिला, लेकिन ये शराब, दारू, ताड़ी, जुआ जैसे जगहों पे अपना टाइम पास कर रहे हैं और जब फुर्सत मिल जाता है तो आ जाते हैं khesari lal yadav को क्रिटिसाइज करने, जिसका कोई सेंस ही नहीं बनता है। और इससे khesari lal yadav बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं होते हैं, उनको कोई फर्क भी नहीं पड़ता होगा इन सबसे।
न्यूज में बड़ा अच्छा बोलते हैं मेरे लिए, है ना?
कोई बात नहीं बाबा, आज शंभू बाबा है तो हमारे जीवन है।
और दोस्तों ये मामला एक दो नहीं है, सैकड़ों ऐसे मामले हैं जिसमें khesari lal yadav दोषी नहीं भी होते हैं तब भी bhojpuri के सुपरस्टार आते हैं, bhojpuri के कुछ इंटेलेक्चुअल लोग आते हैं जो khesari lal yadav को डिफेम करने की कोशिश करते हैं, khesari lal yadav पर सवाल उठाते हैं ताकि कहीं ना कहीं से उनको नाम फेम मिल जाए। और वो बस इस वजह से हो पाता है क्योंकि khesari lal yadav का सब लोग विरोध कर रहे हैं और ये विरोध बस इसलिए हो रहा है क्योंकि एक गरीब का बच्चा जो मेहनत करके ऊपर उठने की कोशिश कर रहा है। खैर दोस्तों ये जितनी बातें हैं ये तो प्रॉब्लम है, इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है आइए इस पर भी बात करते हैं और आपको चार बेस्ट सॉल्यूशन बताते हैं। अगर इस वीडियो को khesari lal yadav तक पहुंचा दीजिएगा तो फिर क्या ही कहने।
बिल्कुल आपने मेरे दिल की बात बता दी।
दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले khesari lal yadav को एक अच्छा लेबल बनाना चाहिए। जैसे सारेगामा हम bhojpuri है, जैसे वेब म्यूजिक है, उस तरीके से khesari lal yadav को एक इतना तगड़ा लेबल बनाना चाहिए जो कि एकदम bhojpuri फिल्म industry में सबसे अच्छा हो। बिल्कुल शाहरुख खान की तरह जैसे उनका रेड चिली एंटरटेनमेंट है, उस तरीके से khesari lal yadav के पास भी होना चाहिए एक कृति एंटरटेनमेंट। दोस्तों कृति एंटरटेनमेंट एक ऐसा प्रोडक्शन हाउस होना चाहिए जिससे bhojpuri फिल्म industry की सबसे अच्छी फिल्म बने। जैसे जितने भी प्रोड्यूसर होते हैं वो पैसा लगाते हैं तो वो थोड़ी करते हैं कि नाम कमाने के लिए पैसा लगाते हैं, वो पैसे कमाने के लिए लगाते हैं और वो khesari lal yadav भी लगा सकते हैं पैसा कमाने के लिए। लेकिन सब कुछ khesari lal yadav से नहीं हो सकता, इसलिए उनको कुछ बहुत ही तेज तड़ाक लोग को रखने की जरूरत है। ऐसा नहीं कि कुछ चमचों को रख लिए जो आपके डब्बा में पड़ के आप ही को खाली करने लगे और बगल में अपना ही दुकान शुरू कर दें। आपको ऐसे लोगों को रखने की जरूरत है जो एक्चुअल में कृति एंटरटेनमेंट के लिए काम करें और उसको एक बहुत बड़े लेवल तक लेके जाएं और उससे जो फिल्म आए वो bhojpuri फिल्म industry की सबसे हिट फिल्म हो। दोस्तों इन सब चीजों को करके khesari lal yadav एक यूनिवर्स क्रिएट कर ले जिसमें khesari lal yadav का गाना जो है वो अपने यूनिवर्स से आए, मतलब अपना एक बहुत बड़ा लेवल हो bhojpuri फिल्म industry में, उसी से khesari lal yadav का गाना आए, उसी से khesari lal yadav की फिल्में आए। और जब khesari lal yadav एक यूनिवर्स के ओनर बन जाएंगे तो bhojpuri फिल्म industry में ना उनका किसी से कंट्रोवर्सी होगा, ना उनसे किसी से कंपटीशन होगा, ना किसी के विवाद होगा। वो बन जाएंगे bhojpuri फिल्म industry का किंग, जैसे शाहरुख खान बॉलीवुड के हैं। बाकी ये जितने विवाद हैं, बाकी ये जितने सोशल मीडिया पे कंट्रोवर्सी हैं, वो khesari lal yadav के जीवन में आता रहेगा जैसे जैसे वो ऊपर बढ़ते रहेंगे। आप सिंपल लॉजिक लगा के सोचो कि कल कला को अगर khesari lal yadav शाहरुख खान से ऊपर जाने लगते हैं तो क्या शाहरुख खान को बुरा नहीं लगेगा? शाहरुख खान नहीं चाहेंगे कि कैसे इसको नीचे दबाया जाए? और अगर वो इंसान दबे ही नहीं तो साम दाम दंड भेद सब तो करना पड़ेगा ना। तो दुश्मन आपके बनेंगे, जिसके लिए आपको पहले से प्रिपेयर रहना होगा और कुछ इस तरीके से अपना यूनिवर्स बना के आप प्रिपेयर हो सकते हैं। बाकी उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को शेयर करो।
दबा के शेयर करो।